जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल Hindustani classes में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं रासायनिक समीकरण संतुलित करना। दोस्तों मैं आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा, तो दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो हमारा रासायनिक समीकरण होता है, सबसे पहले दोस्तों उसमें हमको बैलेंस करना है हमको धातु। तो धातु जैसे sodium, aluminium, iron, potassium, magnesium आदि, ये हमारे सभी क्या होते हैं, हमारे धातु होते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। फिर दोस्तों हमको क्या बैलेंस करना है, दोस्तों हमको फिर बैलेंस करना है अधातु। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं अधातु में क्या आता है, nitrogen, carbon, chlorine, iodine, sulphur, phosphorus आदि। फिर हमको क्या बैलेंस करना है, फिर दोस्तों उसके बाद हमको बैलेंस करना है ऑक्सीजन। फिर हमको बैलेंस करना है ऑक्सीजन। फिर हमको बैलेंस क्या करना है, लास्ट में हमको बैलेंस करना है हाइड्रोजन को। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग रासायनिक समीकरण को संतुलित करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ एक रासायनिक समीकरण है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताया हूँ कि सबसे पहले बैलेंस क्या करना है, धातु को। तो दोस्तों रासायनिक समीकरण में सबसे पहले हमको धातु को ढूंढना है। तो धातु ये हमारा क्या है, मैग्नीशियम। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मैग्नीशियम इधर कितना है, तीन है, और इधर मैग्नीशियम क्या है, एक है। तो दोस्तों हम इसको बैलेंस करने के लिए क्या करेंगे, इधर मैग्नीशियम में तीन कर देंगे। फिर, फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, फिर हमको क्या करना है, अधातु। तो अधातु का मतलब क्या होता है, अधातु मतलब हम इसमें क्या देखेंगे, जैसे नाइट्रोजन एक कार्बन है, तो अब इसमें हम देखेंगे कि नाइट्रोजन कार्बन मतलब अधातु हमारे इसमें कहाँ है। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हैं अधातु यहाँ क्या है, नाइट्रोजन। नाइट्रोजन इधर कितना है, दो है, और इधर नाइट्रोजन कितना है, एक। तो नाइट्रोजन को बैलेंस करने के लिए हम लोग इधर टू लिख देंगे। जैसे ही हम किसी, किसी यौगिक में कुछ बदलाव करेंगे तो हम पुनः फिर से धातु को देखेंगे। तो जैसे कि आप लोग देखते हैं धातु कितना है, तीन है, और इधर कितना धातु है, तीन। तो तीन तीन धातु है, तो ये बैलेंस है। फिर हम लोग क्या करेंगे, अधातु देखेंगे। तो अधातु में क्या है, नाइट्रोजन दो है, और इधर भी नाइट्रोजन दो है, तो ये भी बैलेंस है। फिर दोस्तों उसके बाद हमको क्या बैलेंस करना है, जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ लिखा है ऑक्सीजन। तो दोस्तों इसमें ऑक्सीजन को हमको बैलेंस अप करना है। तो दोस्तों चलिए बैलेंस कर देख। दोस्तों इस इधर देखिए ऑक्सीजन यहाँ कितना है, इधर इधर ऑक्सीजन कितना है, इधर ऑक्सीजन कितना है, ए, ऑक्सीजन ये, यहाँ ये ओ एच ओ एच मतलब इन दोनों का दो दो है। तो दोस्तों जैसे कि दो और तीन, यहाँ तीन है, दो तीन छः तो इधर ऑक्सीजन कितना है? सिक्स है, और इधर ऑक्सीजन कितना है? इधर ऑक्सीजन एक है। तो दोस्तों चलिए इसको बैलेंस करते हैं। दोस्तों अब इधर हम बैलेंस करने के लिए क्या करेंगे? इधर हम छः लिख देंगे। तो दोस्तों जैसे ही हम किसी यौगिक में कुछ बदलाव करेंगे लिखेंगे तो हमको फिर हमको धातु को देखना है। तो दोस्तों धातु क्या है? मैग्नीशियम तीन है, मैग्नीशियम तीन है। फिर हम अधातु देखेंगे तो अधातु में नाइट्रोजन दो है और नाइट्रोजन दो है। फिर हमें ऑक्सीजन को देखना है। फिर हमें ऑक्सीजन में क्या दिया है? इधर सिक्स है ऑक्सीजन और इधर भी ऑक्सीजन सिक्स है। फिर दोस्तों लास्ट में हमको क्या करना है? लास्ट में हमको हाइड्रोजन को बैलेंस करना है। तो हाइड्रोजन कितना है? जैसे दोस्तों इधर देख रहे हैं छह दूना बारह, यानी ऑक्सीजन, ओ सॉरी हाइड्रोजन इधर कितना है? बारह। और इधर हम लोग क्या करेंगे? इधर दो तीन छः, यानी छः हाइड्रोजन इधर हो गए और दो तीन छः, छः छः इधर हाइड्रोजन, छः छः कितने हो गए? बारह हो गए। सिक्स हाइड्रोजन यहाँ हो गए और सिक्स हाइड्रोजन यहाँ हो गए, दोनों को जोड़ने पर बारह हाइड्रोजन आ गया। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हैं हाइड्रोजन इधर भी बारह हो गया और हाइड्रोजन इधर भी बारह हो गया। दोस्तों अब इसमें इधर सब और दोस्तों अब यह हमारा रस, ये हमारा रासायनिक समीकरण संतुलित है। अगला समीकरण संतुलित करके देखते हैं। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ एक और रासायनिक समीकरण दिया है। तो चलिए दोस्तों इसको बैलेंस करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम आप लोगों को क्या बताया था कि सबसे पहले हमको धातु को बैलेंस करना है। तो धातु इसमें क्या है? धातु हमारा कॉपर है। तो कॉपर, इधर कॉपर कितना है? वन है, और इधर भी कॉपर वन है। फिर उसके बाद हमको क्या, अधातु, फिर हमको अधातु बैलेंस करना है। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देखें अधातु क्या है? अधातु हमारा नाइट्रोजन है, अधातु हमारा नाइट्रोजन है। तो नाइट्रोजन जैसे दोस्तों आप आप लोग देख रहे हैं नाइट्रोजन इधर एक है और इधर कितना है? दो है। तो हम इधर क्या कर देंगे, इधर हमारे टू लिख देंगे, यानी दो लिख देंगे। तो अब फिर देखते हैं कॉपर कितना है, कॉपर वन है, कॉपर वन है, सही है। फिर दोस्तों देखते हैं कि नाइट्रोजन, नाइट्रोजन टू है, इधर भी नाइट्रोजन टू है, ये भी बैलेंस है। फिर उसके बाद हमको क्या बैलेंस करना होता है? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन इधर कितना है? ऑक्सीजन इधर वन है और इधर भी ऑक्सीजन वन है, तो ऑक्सीजन भी बैलेंस है, यानी ऑक्सीजन वन और ऑक्सीजन वन, ये भी बैलेंस है। फिर हमको क्या बैलेंस करना है? हाइड्रोजन। लास्ट में हमको हाइड्रोजन को बैलेंस करना है। तो हाइड्रोजन को जैसे दोस्तों आप लोग देख रहे हैं हाइड्रोजन इधर कितना है, इधर हाइड्रोजन दो तिया छः और इधर कितना हाइड्रोजन है, इधर टू है। तो इधर बैलेंस करने के लिए हम लोग क्या कर देंगे, इधर इधर तीन लिख देंगे। तो अब दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं हाइड्रोजन इधर भी छः है और हाइड्रोजन इधर भी छः है। तो दोस्तों ये भी हमारा रस, ये भी हमारा समीकरण संतुलित हो गया। तो चलिए दोस्तों और एग्जाम्पल देख लेते हैं। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये एक रासायनिक समीकरण लिखा है। चलिए दोस्तों इसको भी बैलेंस करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हमको क्या धातु को बैलेंस करना है। तो धातु इसमें क्या है, धातु हमारा एफ ई यानी आयरन है। तो दोस्तों इधर देख रहे हैं आयरन कितना है, तीन है और इधर आयरन कितना है, वन है। तो हम इधर क्या लिख देंगे, तीन लिख देंगे। तो अब जैसे कि दोस्तों अब लोग देख रहे हैं कि इधर कितना है आयरन, तीन है और इधर भी तीन है, तो ये बैलेंस हो गया। फिर हमको क्या बैलेंस करना है, अधातु। तो अधातु में जैसे कि आप लोग जो जानते थे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, फ्लोरीन ये तो है नहीं, और फिर उसके बाद नहीं है तो हमको क्या ऑक्सीजन को बैलेंस करना है। तो दोस्तों ऑक्सीजन इधर चार है और इधर ऑक्सीजन कितना है, एक है, तो हम लोग इधर क्या कर देंगे, चार इधर लिख देंगे। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ऑक्सीजन इधर इधर चार हो गया और इधर भी ऑक्सीजन यानी ऑक्सीजन ऑक्सीजन अब बैलेंस हो गया। फिर हमको लास्ट में क्या बैलेंस करना है, हाइड्रोजन। तो चलिए दोस्तों हाइड्रोजन को भी बैलेंस करके देखते हैं। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हैं हाइड्रोजन चार दूना आठ, यानी इधर हाइड्रोजन कितना है, आठ है और इधर हाइड्रोजन कितना है, दो है। तो हम लोग इसमें क्या कर देंगे, चार से गुणा करा देंगे। तो ये भी हमारा इधर हो गया आठ, इधर भी है हाइड्रोजन आठ और इधर भी हाइड्रोजन आठ, तो यानी हमारा ये भी समीकरण बैलेंस हो गया। तो चलिए दोस्तों और एग्जाम्पल देख लेते हैं। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं एक और रासायनिक समीकरण है। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इधर, तो इसको बैलेंस करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, तो दोस्तों इसमें मैग्नीशियम, इसमें हमको धातु ढूंढना है। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख जैसे कि आप लोग देख रहे हैं इस समीकरण में धातु क्या है, तो इस समीकरण में धातु हमारा है मैग्नीज। तो हम सबसे पहले मैग्नीज को बैलेंस करेंगे। जैसे दोस्तों देख रहे हैं मैग्नीज इधर वन है और इधर भी वन है, यानी धातु हमारा बैलेंस है। फिर उसके बाद हमको क्या बैलेंस करना था, अधातु। अधातु जैसे ये है क्या लिखा है, क्लोरीन। अधातु हमारा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन भी है, लेकिन इसको हम बाद में करेंगे। तो पहले हम लोग क्लोरीन को बैलेंस करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख क्लोरीन इधर टू है और इधर टू यानी टू टू फोर है। तो इधर कितना है, इधर कितना है क्लोरीन, इधर क्लोरीन वन है। तो इधर हम क्या करेंगे, चार से इसमें हम गुणा करा देंगे। तो अब हमारा अधातु बैलेंस हो गया। तो उसके बाद दोस्तों फिर हम लोग देखते हैं ऑक्सीजन बैलेंस करते हैं। दोस्तों इधर ऑक्सीजन कितना है, इधर ऑक्सीजन वन है और इधर टू है। तो दोस्तों इधर बैलेंस करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, इधर हम लोग टू का, इसमें हम टू का गुणा करा देंगे, तो ऑक्सीजन भी हमारा बैलेंस हो गया। और फिर अब लास्ट में हमको क्या बैलेंस करना है, हाइड्रोजन। तो दो, दोस्तों इधर देखिए टू टू फोर, यानी हाइड्रोजन हमारा फोर इधर हो गया और इधर साइड देखेंगे तो हाइड्रोजन भी हमारा फोर है, यानी हमारा ये समीकरण बैलेंस हो गया। तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए दो समीकरण लिखा हूँ और दोस्तों मैं आप लोगों के लिए एक कुछ दोस्तों तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए रासायनिक समीकरण नीचे लिखा हूं, तो आप लोगों को इन, इन समीकरणों को बैलेंस करने हैं। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ, दोस्तों आप लोगों को इस समीकरण को बैलेंस करना है, कार्बन प्लस ऑक्सीजन, यानी इसको आप लोगों को बैलेंस करना है। फिर दोस्तों आप लोगों को यहाँ दिया है ये, इन दोनों को आप लोगों को बैलेंस करने हैं, ये दो समीकरण को आप लोगों को बैलेंस करने हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में।